हर किसी बच्चे को वॉइस विजुअल क्लियर है, क्योंकि इंपॉर्टेंट चैप्टर है तो स्टार्ट करेंगे। ध्यान से सुनना है, आज आपका प्रैक्टिकल कोई काम नहीं रहने वाला, सिर्फ सुनने का काम रहेगा आपका। है किसी का डाउट तो बताइए, मतलब कि वॉइस सब क्लियर। आज क्लास का नोटिफिकेशन नहीं आया, हो सकता है मे बी कुछ एरर रहा हो, लेकिन अगली क्लास से मैं प्रोविजनिंग कर रहा हूं कि आप लोगों को टेक्स्ट एसएमएस भी चला जाए, ताकि आपके क्लासेस जो स्टार्ट होंगी, और नोटिफिकेशन तो जनरली जाएगा ही जाएगा। ठीक है सर। सैलरी, हम पहले चैप्टर का मीनिंग, चैप्टर का नाम, ये सारी बातों को समझ लेते हैं। हमारे इनकम कमाने के पांच हेड थे, पांच हेड में से पहला हेड था हमारा सैलरी का। ठीक है। अब सर हम बात करेंगे इसमें क्या-क्या पढ़ने वाले हैं और कितने सेक्शन। अगर मैं आपको बताऊं तो थोड़ी हैरानी होगी कि इसके अंदर मेजरली हम तीन सेक्शन पे चर्चा करते हैं। एक है हमारा सेक्शन नंबर टेन, मतलब टेन की कुछ सीरीज है, टेन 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 ए, इस तरीके से सीरीज है। सेक्शन टेन की बात, और सेक्शन टेन ही जो चैप्टर नंबर थ्री है एग्जेम्प्टेड इनकम, एग्जेम्प्टेड इनकम सारा सेक्शन टेन के अंदर इन्वॉल्व है। तो मान के चलो आप सैलरी का जब करोगे तो फिफ्टी परसेंट एग्जेम्प्टेड इनकम के सेक्शन तो यहीं पे आ जाएंगे आपके। ठीक है। एक सर सेक्शन हम करेंगे यहाँ पे सिक्सटीन और एक करेंगे सेक्शन सेवनटीन, बस तीन सेक्शन ही पढ़ने वाले हैं इसमें मेजरली, और इन तीन सेक्शन पे ही पूरा का पूरा हमारा डिपेंड करेगा। हम तीन सेक्शन पढ़ेंगे और इसी तीन सेक्शन पे हमारा सारा का सारा, कुछ का तो सेक्शन नहीं भी है जिसको हम नॉर्मली करेंगे, जैसे प्रोविडेंट फंड वगैरह है। ठीक है ना। पहले समझते हैं सर सैलरी, इसमें काफ़ी सारी डेफिनेशन है, काफ़ी सारी बातें बताई गई, हम सिंपल तरीके से समझेंगे। सैलरी क्या होता है? जब आप कहीं पे जॉब करते हो, मान लेते हैं एक एक्स वाई जेड लिमिटेड है, एक कंपनी है एक्स वाई जेड लिमिटेड, और आप इस कंपनी के अंदर जॉब करते हो। सर किस टाइप का job? Any kind of job. आपका नाम मान लेते हैं राम है, और ना आप यहाँ पे जॉब कर रहे हो। सर किस टाइप का जॉब? एनी काइंड ऑफ, कुछ भी हो सकता है। मैं मैनेजर से लेके स्वीपर तक की बात करूंगा, कोई भी हो सकता है यहाँ पे। ऐसा नहीं कि सर मैनेजर को ही कंसीडर करो, इसको ही कंसीडर करो, कोई भी आप नौकरी कर रहे हैं।
तो जो मिस्टर राम है अगर वो जॉब करता है तो नॉर्मली ये एक किस एज में स्टार्ट करता है? नॉर्मली आप भी जॉब स्टार्ट करोगे तो आप भी अच्छे से जानते हो कि आप किस एज में काम स्टार्ट करोगे। मैं अजम्पशन ले लूं कि सभी बच्चे 25 साल में कहीं ना कहीं नौकरी करना स्टार्ट कर देंगे, यही रहेगा 25 साल में, क्योंकि अभी नहीं करोगे, पढ़ाई करोगे, फिर कहीं ना कहीं 25 ईयर में नौकरी स्टार्ट कर दोगे, चाहे कैसे भी जॉब करो। और आपका ये स्टार्टिंग जॉब का टाइम है, है ना, स्टार्टिंग। अब बताओ आपका जॉब एंड कब हो जाएगा? एंड कब हो जाएगा आपका जॉब? 59 कह लो या 60 रिटायरमेंट का जो एज है। सर क्या 60 के बाद हमें नौकरी नहीं मिलेगी? नहीं मिलेगी, ना तो प्राइवेट में मिलेगी ना सरकारी में, कोई नहीं रखता। तो सर 59 मतलब 60 में आपको क्या कर दिया जाएगा? रिटायरमेंट। कुछ एक्सेप्शन केसेस हैं जहां पे रख लिया जाता है सरकारी में, मान लेते हैं बहुत ही एक्सपर्ट बंदा है, वो एक्सपर्ट है तो उसको हम नहीं निकालते, ठीक है ना। तो 60 के बाद, मैं जनरली बात कर रहा हूं, 60 के बाद नौकरी खत्म और 25 के शुरू। तो आपने टोटल कितने साल यहां पे दिया? लगभग लगभग 35 साल आपने काम किया। अब यहां पे सिचुएशन आता है सर, 35 साल या तो आप किसी एक कंपनी में काम करोगे, कोई ये हैरानी वाली बात नहीं है, या फिर आप काम जो है 35 साल अलग-अलग कंपनी में भी कर सकते हो। 4 साल इसमें किए, 5 साल इसमें किए, लेकिन आप कभी भी ये नहीं चाहते कि जो हमने काम स्टार्ट किया है, आप कभी भी ये नहीं चाहते कि जो काम हमने स्टार्ट किया है फटाफट छोड़ के दूसरी कंपनी में जाए, आप चाहते हो कहीं टिक के काम करें। तो मैं ये मान के चलता हूं कि आपकी इच्छा है कि अगर मुझे ये एक्स वाई जेड कंपनी सारी सर्विसेज देगा, मेरा अच्छे से ख्याल रखेगा, तो मैं इसी के पास काम करूंगा। अब ख्याल रखने से मतलब क्या है? हमें तो बस इतना पता होता है राम को साल में या महीने में अगर पचास हजार रुपए मिल रहा है राम को, तो सर ये इसकी सैलरी है। पचास हजार रुपए अगर इसको दिया जा रहा है, एक्स वाई जेड अगर इसको पेमेंट करता है पचास हजार, तो हमें तो बस इतना पता होता है कि ये सैलरी है। और सैलरी कितना है इसका? पचास हजार। साल में छह लाख हो सकता है, एक लाख महीने की भी सैलरी हो सकती है किसी की, किसी की पांच लाख महीने की भी सैलरी हो सकती है। हमें बस इतना पता है। लेकिन सैलरी को डिफाइन करने के लिए लॉ क्या कहता है? लॉ कहता है सर आपके पास अगर कोई नौकरी कर रहा है, अपना पूरा जीवन दे रहा है आपको, क्योंकि साठ के बाद ये कहीं का नहीं रहेगा, कहीं नौकरी करने का नहीं रह सकता, आपको पूरी लाइफ दे रहा है, तो आपको इसको, इसका ख्याल रखना है जब तक आपके पास काम करेगा तब तक भी, और आपकी जिम्मेदारी इसके बाद भी बन जाती है।
क्योंकि इसने आपको पूरा अपना लाइफ दे दिया, साठ साल तक आपने इसका यूज किया, उसके बाद आप ऐसा थोड़ी है इसे आप छोड़ सकते हो। तो इसके बाद भी आपको इसका ख्याल रखना है, इसलिए यहाँ पे पेंशन दिया जाता है। आपने नाम सुना होगा, पेंशन मिलता है, वो रिटायरमेंट के बाद मिलता है, रिटायरमेंट से पहले। तो ये सिर्फ लॉ के कंपनसेशन था, और सही बात भी है, लॉ सही भी बनाया गया कि उसको कंपनसेशन दिया जाना चाहिए, ठीक है ना। अब सर इसकी उम्र अभी है पच्चीस साल, मान लेते हैं मिस्टर राम की अभी शादी नहीं हुई है। जैसे इसकी शादी होती है, अगर मान लो इसकी शादी अगर हो जाए तो इसके ऊपर जिम्मेदारी की बोझ भी क्या होता जाएगा, साथ के साथ बढ़ता जाएगा। अब जो इसका ऑनर है, इस ऑनर की रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी पूरी आती है कि इसका सिर्फ इसका नहीं ख्याल रखना, इतने पैसे इसको देना है ताकि ये इसका घर भी चला पाए। अगर इसने ऐसा नहीं किया तो ये बेचारा छोड़ देगा नौकरी। कोई जॉब क्यों छोड़ता है? क्योंकि उसको इतने पैसे नहीं मिल पा रहे जिसमें उसका घर सही से नहीं चल पा रहा। तो लॉ ने डिफाइन किया है सर, आपके पास कोई भी पर्सन काम करेगा, नौकरी करेगा, चाहे सर्विस दे, चाहे किसी भी टाइप का, आपकी कंपनी जिम्मेदारी बनती है इसका पूरा ख्याल रखना। और कैसे कैसे किन किन बातों का ख्याल रखना है हम पहले उसको देखेंगे। लॉ ने कहा किन किन बातों का ख्याल रखना है ये बता दीजिए। तो लॉ कहता है सर इस केस में सबसे पहले तो इसके दाल रोटी का इंतजाम करो। दाल रोटी समझते हो? बेसिक नीड्स, यही है ना बेसिक। आप सबसे पहले इसका बेसिक नीड का इंतजाम करो। तो इसको जब आप पैसे दो ना, तो इसको एक बेसिक सैलरी दो। इसको क्या दो? ये बेसिक सैलरी का मतलब होता है बेस, कि इसमें इसका खाने पीने का मतलब बेसिक जो चीजें चाहिए नीड। अब बेसिक नीड के मतलब ये मत समझना कि आपको मर्सिडीज में घूमना है, वो लग्जरी नीड में आ गया। बेसिक नीड्स का मतलब बिल्कुल बेसिक, मान लो आप एकदम गरीब हो तो उसके लिए सरकार ने बोला कि आपको इसको पहले तो बेसिक सैलरी देना होगा। कंपनी ने बोला सर ठीक है, ये तो बोलने वाली बात ही नहीं है, जब लॉ बनाया जा रहा था तो लॉ कैसे बना था मैं उसकी बात कर रहा हूं। कंपनी ने कहा सर ठीक है, आपको बेस, इसको तो देंगे हम बेसिक सैलरी। उसके बाद बोला गया, अभी रिसेंटली यूक्रेन में वॉर हुआ, वॉर होने की वजह से सभी चीजों का प्राइस डबल हो गया लगभग, ऑयल का प्राइस बढ़ गया, पेट्रोल बढ़ गया, बहुत सारी चीजें हैं जिसका प्राइस क्या हुआ बढ़ गया। तो सर हमने इसे बेसिक सैलरी दिया, लेकिन प्राइस बढ़ने की वजह से पूरा नहीं हो रहा है इसका, ये हो सकता है ना। मैंने बोला भाई बेसिक सैलरी तुम्हें हम दे देते हैं पांच हजार रुपये, चिंता मत करो, आप काम कर रहे हो पांच हजार, पांच हजार रुपये हम बेसिक सैलरी दे रहे हैं, हम आपका पूरा ख्याल रखेंगे अभी भी और बाद में भी।
लेकिन फिर इन्फ्लेशन आ गया, महँगाई बढ़ गया, तो गवर्नमेंट ने बोला भैया अगर ऐसा कोई काम होता है, महँगाई बढ़ता है, तो इसे उस महँगाई के लिए अलग से पैसे दो, यही होगा ना। तो उसे अलग से पैसे दिया गया जिसे बोला गया डियरनेस अलाउंसेस, जिसको बोला गया डियरनेस अलाउंसेस। मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिखा है DA, dearness allowances. Sir allowances क्या होता है? अलग से जब हम आपको पैसे देते हैं ना तो उसको अलाउंसेस का नाम दे देते हैं। तो जैसे कि पांच हजार था, पांच हजार में नहीं बन पा रहा था, महँगाई के हिसाब से देखा गया कि सर इसको दो तीन हजार रुपए की और जरूरत पड़ रही है, दो तीन हजार रुपए की और जरूरत पड़ रही है उसे, तो इसको क्या करा और दे दिया दो हजार रुपए मान लेते हैं डीए। सरकार ने बोला ठीक है भाई एम्प्लॉय, आपका काम ठीक ठाक चल रहा है, रोटी दाल चल रहा है और महँगाई बढ़ रहा है उसका भी मिल रहा है। उसके बाद भी एम्प्लॉय, जो एम्प्लॉय है इसको मैं एम्प्लॉय बोल रहा हूँ, डबल ई से डिनोट करूँगा, और इसको मैं एम्प्लॉयर बोल रहा हूँ, ई आर से डिनोट करूँगा। एम्प्लॉय कहता है सर अभी भी कुछ कमी है, अब मेरी शादी हो गई है, शादी होने की वजह से अब हमारा घर परिवार है तो अब उसके भी तो खर्चे बढ़ेंगे। तो बोला भैया क्या चीजें चाहिए और बताइए। बोल रहे कि बच्चे हैं उसके स्कूल जाने का भी आपको इंतजाम करना पड़ेगा। अगर हम दोनों खाना खा रहे हैं, हम दोनों बिल्कुल सही से रह रहे हैं और बच्चे अनपढ़ हो जाए तो क्या फायदा मेरी नौकरी का, क्या फायदा मेरी नौकरी का। तो बोला गया भैया तुम्हें इसका भी ख्याल रखना। इसने बोला चलो फिर तुम्हारी तनख्वाह बढ़ाते हैं। ये नहीं बढ़ाएँगे वो, तनख्वाह बढ़ाने का मतलब उसको बोला गया चलो तुम्हें children education, children education allowance दे रहे हैं। मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, बाकी सारी चीजें मैं बता दूँगा, अभी इसमें नोटिंग का कोई पॉइंट नहीं है। आपको चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंसेस दिया जा रहा है, जिसको हम बोल देते हैं सी एजुकेशन अलाउंसेस। मान लेते हैं आपको पांच सौ रुपए महीना और बढ़ा देते हैं आपकी तनख्वाह में। स्कूल में पढ़ाइए, सरकारी स्कूल फ्री में है, पढ़ाइए वहां, ट्यूशन में लगेगा पांच सौ रुपये महीना और ऐड कर दिया। अब ठीक ठाक चल रहा है। अब इतना ठीक ठाक चलने के बाद इसके बेसिक नीड्स खत्म नहीं होती। इसने कहा सर ये चीज तो ठीक कर दी, अब आपने दिया दाल रोटी खाने को, आपने दिया हमें पैसा महँगाई, तो महँगाई तो दाल रोटी में निकल गया, अब बीमार पड़ते हैं तो क्या करें, उसका भी तो देखना पड़ेगा। तो फिर एम्प्लॉयर ने एक और पॉइंट ऐड ऑन कर दिया, सर बीमार कर पड़ जाते हो तो आपको मेडिकल, मेडिकल अलाउंसेस भी दिया जाएगा। मान लेते हैं दो सौ रुपये महीने का दे देते हैं, सही है, साल में दो हज़ार, हालाँकि ज़्यादा भी लग जाता है, लेकिन मालिक बेसिक तरीके से सोच रहा है। आपको ये नहीं सोच रहा कि आप बीमार पड़ोगे तो आप यूएस से चले जाओगे इलाज कराने, वो ये सोच रहा है कि आप बीमार पड़ोगे तो साथ वाले क्लिनिक में इलाज करा लोगे जिसमें ठीक हो जाओगे, ठीक है। अब इसके बाद अगली बात करते हैं, एम्प्लॉयर ने कहा कि सर चलो ठीक है, दवाई का भी इंतजाम कर दिया, इसके बाद आपने स्कूलिंग का भी इंतजाम कर दिया, अब बात है हम में रहने का भी आपको इंतजाम करना पड़ेगा, क्योंकि हम रह तो रहे हैं लेकिन अब जहाँ से रह रहे हैं ऑफिस आने में बड़ी तकलीफ होती है, ऑफिस तीस किलोमीटर दूर है तो हम लेट आएँगे कल से, अब यानी दस बजे का टाइम है, हम बारह बजे तक पहुँच पाएँगे, जॉब दूर है। तो फिर एम्प्लॉयर की जिम्मेदारी है कि इसको हाउस का इंतजाम करके दे, हाउस रेंट। उसने बोला सर, एम्प्लॉयर कहता है फैक्ट्री के आसपास क्यों नहीं रहते, बोले मेरा मकान ही नहीं है, आप लेके दे दो फैक्ट्री के साइड में हम रह लेते हैं। एम्प्लॉय का भी कहना ठीक है, जहाँ घर होगा वहीं से आएँगे। तो एम्प्लॉयर बोलता है ठीक है भाई मेरे साथ में किराए पे लेके रह लो, तो हम आपको हाउस रेंट एक्स्ट्रा दे रहे हैं, मान लेते हैं दो हजार रुपए एक्स्ट्रा आपकी सैलरी में जोड़ देते हैं, और तो आप रह लो साथ में, आपको दिक्कत नहीं होगी। जब हाउस रेंट दिया गया तो उसके बाद एम्प्लॉयर जो है वो कहता है कि भैया जब मेरे घर पे मान लेते हैं जब भी लड़ाई हो जाती है मेरी वाइफ के साथ तो उस टाइम पे खाना वाना बनता नहीं, और काफ़ी टाइम तक अगर मेरी वाइफ चली गई तो खाने वाने की बड़ी दिक्कत रहती है, तो इसका भी आपको इंतजाम करना पड़ेगा, अगर नहीं करते हो तो मैं चला। अब जोमेटो स्विगी में तो पैसे लगेंगे, फ्री में थोड़ी है। अब इसने मालिक से बोला कि सर इसका भी इंतजाम करो, मालिक ने बोला ठीक है भाई आप या तो हम ऐसा करते हैं, मालिक ने बोला, मालिक दो तरीके से हेल्प कर सकता है, या तो बोले पैसे लो और अपना जहाँ मर्जी खाओ छुटकारा, या मालिक कह सकता है हम यहीं कैंटीन खुलवा रहे हैं, यहीं पे खाना है आपको। तो यहाँ पे एक और पॉइंट ऐड कर दिया गया, लंच, लंच अलाउंसेस। मान लेते हैं कि सौ रुपए डेली या सौ रुपए मंथली, जो भी एक टेंटेटिव आइडिया ले रहे हैं ये। अब इसके बाद अब एम्प्लॉय इतने दिन काम करेगा पैंतीस साल, तो क्या आपको लगता है कि एम्प्लॉय का डेजिग्नेशन, एम्प्लॉय का उस कंपनी के अंदर जिस कंपनी में काम कर रहा है वो सेम ही पोस्ट पे होगा? बढ़ेगा ना वो, पहले होगा आपका जूनियर, फिर होगा थोड़ा सीनियर, फिर मैनेजर, फिर बहुत हाई लेवल पे। तो ये बोल सकता है कि भाई अब मेरा एज मान लेते हैं इसकी एज पचास साल हो गया और यहाँ का ये सीनियर मैनेजर है, तो ये बोल सकता है कि भैया मैं सीनियर मैनेजर हूँ और मैं ऑफिस पैदल आता हूँ और कुछ एम्प्लॉय ऐसे हैं जो कि कार वगैरह से भी आ रहे हैं।
मेरी बेइज्जती हो रही है उसके अंदर। तो आपको क्या करना है, उसका इंतजाम करना पड़ेगा। आप कार की फैसिलिटी प्रोवाइड करिए, नहीं तो मैं छोड़ दूंगा जॉब। मालिक को मजबूरन उसके लिए कार का फैसिलिटी प्रोवाइड करना पड़ेगा। मान लेते हैं या तो दे देगा उसको कार, या खरीद के दे देगा, या उसको कार किराए पे दे देगा, या कैब का पैसा दे देगा। कार की फैसिलिटी दे दिया और बोला भैया पेट्रोल वेट्रोल का भी खर्चा हम देंगे, छोड़ के मत जाना, दो हजार रुपये पेट्रोल का खर्चा, ठीक है ना। अब काम कितने टाइम कर रहा है पता है आपको? वो काम कर रहा है पूरे पैंतीस साल। पैंतीस साल एक जगह काम करने को दिया जाए बोर हो जाओगे। अगर एक ही काम दिया जाए, अगर यही चैप्टर में तीन महीने पढ़ा दूं ना, आप इस चैप्टर को छोड़ दोगे। वो तो पैंतीस साल की बात है। तो इसने बोला भैया पैंतीस साल हो गए काम करते करते, अब मन नहीं लग रहा काम करने में। तो एम्प्लॉयर बोलता है ठीक है, हम थोड़े से पैसे देते हैं आपको, आप जाइए घूम के आइए। क्योंकि इसके पास इतने पैसे है ही नहीं कि घूम पाए, घूमने का तो है ही नहीं, जो पैसा दे रहा है आप देख रहे होगे खर्चा कर रहा है। तो इसको फिर से और पैसे दिए जाएंगे और बोलेगा थोड़ा घूम के आ जाओ, यानी ट्रेवलिंग अलाउंसेस, इसको एलटीसी बोलते हैं, लीव ट्रेवल कंसेशन बोलते हैं, या ट्रेवलिंग अलाउंसिंग बोल देता हूं इसको, मैं बोल देता हूं सिंपल सिंपल शब्दों में। देखो सैलरी कैसे बनता है वो मैं बता रहा हूं। इसको ट्रेवलिंग अलाउंसेस दे दिया गया, लो भाई पांच हजार रुपए, और ये हर बार नहीं मिलेगा, हर महीना नहीं मिलने वाला, ये कभी कभी मिलता है, तो जाओ और जाइए। जब ये ट्रेवलिंग अलाउंसेस घूम फिर के आया, कुछ टाइम और भी जॉब करेगा, एज बढ़ते जाएगी, उसके बाद बच्चा थोड़ी है कि एक ही स्कूल में पढ़ेगा, बारहवीं के बाद भी कहीं जाएगा। अब इसने बोला भाई बच्चे का पढ़ाई का इंतजाम कर दिया है, लेकिन अब बच्चा जहां पढ़ रहा है ना वहां से घर पे नहीं आ सकता, हॉस्टल में पढ़ रहा है, अब उसके हॉस्टल का इंतजाम भी आपको ही करना पड़ेगा। तो मजबूरन मालिक को उसके हॉस्टल का भी हॉस्टल का भी उसका एक्सपेंडिचर का करना पड़ेगा। मान लेते हैं दो सौ रुपए उसके दे दिए हॉस्टल एक्सपेंडिचर के, आप समझते जाना चीजों को, हॉस्टल के एक्सपेंडिचर का भी दे दिया गया, ठीक है ना। अब हॉस्टल के एक्सपेंडिचर को देने के बाद फिर भी एम्प्लॉय जो है वो बोलता है भाई साहब फैक्ट्री के अंदर हम आते हैं चले जाते हैं, तो खाने पीने का तो आपने सारा इंतजाम कर दिया है, सारी चीजें आप मैनेज करके चल रहे हैं। अब हमने ये कहा कि इस देखो ये एम्प्लॉयर ना, ये जो एम्प्लॉय है ना, ये बहुत धीरे धीरे काम कर करके ये एम्प्लॉय बहुत टैलेंटेड हो जाएगा। आप भी जानते हो, आप भी एक जगह काम करोगे तो परफेक्ट हो जाओगे। फिर अगर नई ब्रांच को ये खोलेगा ना तो पता सबसे पहले दिमाग में आएगा राम को भेज देते हैं, ये हमारा सारा काम क्या कर सकता है, संभाल सकता है, भेज सकता है। तो जैसे ही हम एक जगह से दूसरे जगह भेजेंगे ना, तो दो पॉसिबिलिटी बनती है, या तो हम बिल्कुल गांव वाले एरिया में भेज सकते हैं या शहर वाले एरिया में भेज सकते हैं। किसी एम्प्लॉय को अगर हम कहीं भेजते हैं ना तो वो जाने को तैयार नहीं होता, बोलता है यार इतने दिन रह लिए फिर वहां जाएंगे कैसे। और कुछ एम्प्लॉय तो हमेशा जाने के लिए तैयार रहते हैं। तो दोनों तरीके के एम्प्लॉय है। तो जब किसी एम्प्लॉय को एक जगह से दूसरे जगह पे हम शिफ्ट करते हैं ना, तो बोलते हैं कि भैया हम वहां एक ही शर्त पे जाएंगे, हमारी सैलरी बढ़ाओ। हमारी क्या चीज बढ़ा दो, सैलरी। अब एक चीज ध्यान रखना, ये सारी चीज जो डिटरमाइन करता है ना वो बेसिक सैलरी का ही परसेंटेज होता है। मान लो ये इसका कितने परसेंट हो गया, ट्वेंटी परसेंट, फोर्टी परसेंट, ये परसेंटेज पे डिपेंड करता है वो। तो मालिक बड़ा चालाक होता है, बोलता है भाई ये बढ़ाए तो सब बढ़ेगा, तो मैं इसे तो नहीं बढ़ाऊंगा, तेरे तुम्हें दूसरे जगह भेज रहा हूं, तो एक काम करता हूं, मैं तुम्हें city compensatory CCA city compensatory allowance दे रहा हूं तीन सौ रुपए, और ये लो सिटी कंपनसेटरी, मतलब एक सिटी से दूसरे जा रहे हो तो इसलिए तीन सौ रुपए एक्स्ट्रा दिया जा रहा है। और अगर इसका ट्रांसफर बहुत ज्यादा रूरल एरिया में कर दिया जाएगा तो इसे और ज्यादा पैसे दिया जाएगा कि जाओ। अगर बॉर्डर एरिया में कर दिया गया तो जान को खतरा है, तो और ज्यादा इसको पैसे दिया जाएगा। उस हिसाब से हिसाब किताब सारा चलता है। सर इसके बाद इतना काम करने के बाद हमने कितनी सारी चीजें दी, कार भी दे दिया इसको, मोटर व्हीकल्स भी दे दिया। अब इसके बाद कई बार एम्प्लॉय क्या करता है, ऑफिस में से कुछ एक सामान, जैसे कि ये काम कर रहा है, अच्छे डेजिग्नेशन पे हो गया, तो ये इसका घर भी क्या होगा, बड़ा हो जाएगा। फिर जैसे जैसे आ, पोस्ट बढ़ता जाएगा घर भी बड़ा हो गया इसका। उसके बाद इसके और भी डिमांड बढ़ेगा, जी हमें स्वीपर भी दो आप, घर में साफ सफाई के लिए चाहिए, भाई पोस्ट बढ़ गया, पैसा आ गया, तो इसका ख्याल आप रखोगे। तो ये डिमांड क्या करेगा, सर हमें स्वीपर भी दो, सर हमें अब भाई हमारी वाइफ काम नहीं कर रहे, उसे कुक भी दो आप, और उसके बाद इसके बाद भाई गार्डनर भी दो, गार्डन तो दे दिया, गार्डनर भी दो। यानी ये सारी चीजें डिमांड करेगा। मान लेते हैं इस सब मिला के दो हजार और दे दिया, ठीक है ना, दो हजार और दे दिया। सिक्योरिटी गार्ड भी मांग लेते हैं। यहां तक कि एम्प्लॉयर जो है वो स्पेशली बोलते हैं कि भैया मेरा गिफ्ट भी होना चाहिए इस टाइम पे, बोनस भी मिलना चाहिए। बोनस तो भूल ही गया, इसके लिए तो लड़ाई और हड़ताल हो जाता है। बोनस, ओवर टाइम, ओवर टाइम भी मिलता है। तो इन सबको जब जोड़ोगे ना, तो जो इसको पचास हजार मैंने दिखाया ना, आपके लिए सिंपल सी बात है कि सर इसको पचास हजार रुपये मिल रहा है, लेकिन इन सबको जब हम ऐड करेंगे, अभी तो मैंने कुछ कम बातें बताई हैं, और भी इसकी फैसिलिटीज हो सकती हैं। आप सारी बातों को हम एक साथ, एंटरटेनमेंट अलाउंस हो सकता है इसके अंदर, इसके अंदर आपका और भी बहुत सारी फैसिलिटीज हो सकते हैं। इन सभी को जोड़ने के बाद इसको पचास हजार मिलता है। हमारे तो दिमाग में होता है सर पचास हजार रुपये उसकी सैलरी है, लेकिन पचास हजार कैसे बना है? ऐसे ऐसे सारा बाइफिकेशन करके। हम सीख क्या रहे हैं sir? Income tax. Income tax में हमें सीधा पचास हजार रुपए पे टैक्स नहीं लगाना। कुछ चीजें ऐसी है यहाँ पे जो कि बेसिक नीड, पता है कि कानून किस पे बनाया जाता है? कानून बनाया जाता है पब्लिक को ध्यान में रख के। वो पब्लिक नहीं समझते अलग बात है। जो चीजें बेसिक बेसिक बिल्कुल नीड्स है, उस नीड्स को बोला जाता है सैलरी में से हटाओ, इस पे टैक्स नहीं लेंगे। जो बेसिक चीजें हैं, जैसे बच्चों को पढ़ा रहा है, अगर हमने इस पे टैक्स ले लिया तो क्या पता वो बच्चों को पढ़ाना बंद कर दे, भाई तेरे तेरी वजह से मैं मालिक से पैसे माँगता हूँ और इस पे मुझे अपने जेब से टैक्स भी देना पड़ता है। तो बोलता है हम इस वाले पॉइंट पे टैक्स नहीं लेंगे। तो यानी जब इसे जोड़ोगे तो इसको मत जोड़ना, कुछ एग्जेम्पशन होती है इसकी, मतलब पाँच सौ रुपए तो दो सौ रुपए इसमें से घटा दिया जाएगा। सेम मेडिकल है तो मेडिकल के भी कुछ एग्जेम्पशन है। सेम हाउस रेंट है, रहने के लिए घर दिया गया, बेसिक नीड्स है, तो आपको भले ही दो हज़ार मिल रहा है लेकिन टैक्स निकालते टाइम पे आपकी सैलरी में दो हज़ार नहीं जोड़ा जाएगा। सपोज मैं एक हज़ार रुपए आपके सैलरी में जोड़ लूँगा, मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ। सेम ऐसे आपको कार की फैसिलिटी दिया जा रहा है तो कार लग्जरी में तो बोला इसमें नहीं करेंगे कुछ भी कंप्रोमाइज। सेम हॉस्टल एक्सपेंडिचर बच्चे को पढ़ाने के लिए दिया जा रहा है तो बेसिक नीड्स लग रहा है, तो गवर्नमेंट ने इस पे भी रूल बनाया हुआ है ऐसे ही। Same city compensatory allowances, sir ये तो भाई अपने यहाँ से वहाँ जा रहा है तो इसमें नहीं लग रहा तो नहीं बनाया होगा, लग रहा होगा तो बना दिया होगा, वैसे नहीं बनाया इसके ऊपर। सेम इसके बाद sweeper, cook, gardener, bonus salary, ये सब। तो आप देख रहे हो गवर्नमेंट को हम जो टैक्स देंगे ना, वो टैक्स उस सैलरी पे दिया जाएगा जो उसके हाथ में मिल रहा है उस पे नहीं, जो उसके सैलरी लग्जरी का पार्ट हो जाएगा, नेसेसिटी का पार्ट नहीं होगा। सिंपल सी मैं बात करता हूं, अभी आपने थोड़े दिनों पहले एक बहुत सुना होगा कि दूध पे भी लग गया भाई, आइसक्रीम पे, मतलब कुछ चीजें ऐसे प्रोडक्ट थे खाने पीने चीजों पे लग गया, लेकिन गवर्नमेंट ने वहाँ पे भी ध्यान रखा है, खुले दूध पे नहीं लगाएँगे जीएसटी। आप पैकेट वाला लोगे, आप मक्खन लोगे पैकेट वाला, तो बहुत सारी चीजें लग्जरी आइटम के अंदर आ गई है। तो गवर्नमेंट इस पे बहुत डिसाइड करके देखती है अगर ये लग्जरी है, क्योंकि गवर्नमेंट सोच रही है गरीब के बारे में। अब बोल रहे हो सर आप पिज्जा पे भी लग रहा है ये, तो भाई तुम गरीब थोड़ी हो, तुम अमीर हो, तो टैक्स दो ना फिर खाने पीने की चीज। तो बेसिक नीड आटा चावल, अब आटे में आप खा रहे हो कौन सा, आप खा रहे हो आशीर्वाद का आटा, और वो भी कौन सा वाला, मल्टीग्रेन आटा, उसमें सारी विटामिन हो, विटामिन होना चाहिए भाई, उस पर तो लगेगा ही जीएसटी। तुम अमीरों वाले काम कर रहे हो यहाँ पे।
आप बेसिक तो गवर्नमेंट लॉ जब बनाती है ना तो ये मद्देनजर रख के बनाती है कि बेसिक बेसिक जो नीड्स है ना उस पे इम्पैक्ट ना आए। अभी तक एजुकेशन पे मतलब ट्यूशन पे तो लग गया है, आप किताब वगैरह खरीदते हो जो बेसिक किताबें हैं उस पे नहीं लगता जीएसटी, बहुत सारी चीजें एग्जेम्प्टेड है, लेकिन जो आप आगे कॉलेज में पढ़ोगे जीएसटी तो समझ में आएगा। तो मेरा ये अभी तक पता है क्या समझाने का मतलब है, सर आपको क्वेश्चन में ये सारी बातें बताएगा और इससे भी ज्यादा बातें, मैं तो बस एग्जांपल ले रहा हूं, सारी बातें आपको ये बताएगा। आपको क्या करना है, एक फ्रेश नोट लेना है इस तरीके से, और इन बातों में से जैसे कि मैंने कहा बेसिक सैलरी, सर इस पे गवर्नमेंट बोलता है भैया ये तो तुम्हारे इनकम का पार्ट है, यहाँ पांच हजार रुपए लगा दिया, और इसके बाद बोलता है चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस नहीं लेंगे तो हम चिल्ड्रन एजुकेशन के जगह पे जीरो रखेंगे, और इस तरीके से हम आगे आगे बढ़ते जाएंगे। इसका सैलरी भले ही पचास हजार बन रहा हो, लेकिन जब अब हम कैलकुलेट करेंगे ना नए में कुछ चीजों को छोड़ छोड़कर डिडक्शन दे दे के, तो हमारी सैलरी पचास के जगह पे हो सकता है कितना बन जाए, पैंतीस हजार। तो हमें जो टैक्स देना होगा ना वो किस पे देना होगा, पैंतीस। सर पचास सैलरी पैंतीस कैसे बचा, गवर्नमेंट कुछ चीजों को माफ कर रही है ना उसमें जोड़ने से, फिर उस पे टैक्स देना है। तो आपका इस चैप्टर में यही पॉइंट होगा कि ऐसा कौन-कौन सा कंडीशन है जो कौन-कौन से पॉइंट को छोड़ा जाता है। अब यहीं पे खत्म नहीं होता, ये तो ड्यूरिंग द जॉब है, आपको जॉब के बाद के भी पॉइंट्स याद रखने सर। रिटायरमेंट के टाइम पे रिटायरमेंट होगा आपका तो आपको पैसा मिलेगा क्या, पीएफ का पैसा। और पीएफ का पैसा एक ऐसा अमाउंट होता है जो बहुत धीरे धीरे करके आप जमा करते हो, बहुत हार्ड वर्किंग के साथ। तो गवर्नमेंट ऐसा थोड़ी करेगा आपको पीएफ का पैसा मिला पूरे पे टैक्स लेंगे, उस पर भी रूल पढ़ेंगे हम। सेम आपको पेंशन मिलता है, तो पेंशन के अंदर भी दो प्रकार के पेंशन होते हैं। एक पेंशन होता है जीवित रहते हुए मिलते हुए, एक उसके मरने के बाद उसकी वाइफ को मिलने लग जाता है पेंशन, हाफ हाफ का पार्टी। वैसे अब पेंशन का कॉन्सेप्ट बंद हो गया, लेकिन पुराना चल रहा है तो हमें सीखना पड़ेगा। तो सर इस सभी के रूल पढ़ेंगे। पीएफ हो गया, इसके बाद ग्रेजुएटी भी मिलता है। सर ग्रेजुएटी क्या होता है, आपने लॉ में अगर पढ़ा हो ग्रेजुएटी इंडस्ट्रियल लॉ, तो उसमें तो नहीं आया, इंडस्ट्रियल लॉ में होगा आपके। ग्रेजुएटी क्या होता है कि जब कोई काम पांच साल तक कर लेता है तो उसे हम टिप देते हैं। आप वेटर के पास जाते हो, खाना खाते हो, हजार रुपए का बिल बना तो आप हजार रुपए दोगे और पचास बीस पच्चीस तीस जो आपकी श्रद्धा है वो टिप दोगे। सर आपके पास आधा घंटा उसने सर्विस दिया और आपने उसको खुश होकर टिप दे दिया, एक बेचारा पैंतीस साल आपको सर्विस दे रहा है, क्या उसको टिप नहीं दोगे? तो वही टिप होता है ग्रेसियस यानी ग्रेजुएटी। तो उसको भी देखेंगे भाई कब ग्रेजुएटी टैक्सेबल होता है कब नहीं होता है।
साथ के साथ हम कंपनी के ऊपर कुछ कानून बना दिए जाते हैं, क्योंकि कंपनी क्या करती है कि जानबूझ के लोगों को एक तरीके से एम्प्लॉय के साथ, क्योंकि अभी नया एम्प्लॉय कोड भी आने वाला है, एम्प्लॉय के साथ जबरदस्ती बोले भाई अगर इसके पास एम्प्लॉय ज्यादा होगा ना, बहुत ज्यादा एम्प्लॉय है मतलब एक्सेस है, तो ये वर्कर की सैलरी क्या करेगा, कम करेगा, करना है कर नहीं तो निकल, यही करेगा। भाई पीएफ का पैसा हम नहीं दे रहे तेरे को, ग्रेजुएटी हम नहीं दे रहे, तो ये ऐसे मनमानी कर सकता है। तो इन सभी के लिए गवर्नमेंट ने लॉ बना दिया, भाई तुम्हें तो देना ही पड़ेगा। तो हम सारी लॉ को इसके अंदर पढ़ने वाले हैं। अब हम देखते हैं आगे, सबसे पहले क्या पढ़ेंगे, नहीं पढ़ेंगे, सैलरी कैसे कैलकुलेशन किया जाएगा। काफी सारे बच्चे कह रहे हैं कि डीएनएस अलाउंस इतना तो गवर्नमेंट सर्विस, गवर्नमेंट सर्विस में भी मिलता है और प्राइवेट में, हम दोनों के लिए सैलरी की बात करेंगे। और चलिए यहां तक किसी को एक टेंटेटिव आइडिया लगा कि हम क्या सीखने वाले हैं और क्या पढ़ेंगे। पहले तो हमें ये पता चल जाए, मैं बोलूँ सैलरी चैप्टर स्टार्ट हो गया, मैं पढ़ाना चालू करूँ तो नहीं, अब हमें ये सारे पॉइंट्स के ऊपर फोकस करना होगा। कभी भी जिसकी भी जॉब है, जिसकी भी जॉब है, चाहे प्राइवेट नौकरी है सैलरी, चाहे गवर्नमेंट नौकरी है, आपके पेरेंट्स कर रहे हो, आपके ब्रदर कर रहे हो, उनकी सैलरी स्लिप देखना, ये सारी बातें देखने को मिलेगी आपको। बोलना सैलरी स्लिप दिखाओ तो वो सारी लिस्ट होगा, डीए, एचआरए और आपका सिटी कंपनी सब कुछ होगा। ये जो चीजें मैं बता रहा हूं ना, आप रियल प्रैक्टिकल देखोगे, सैलरी स्लिप उनकी देखना, तो आपको सारी बातें पता चल जाएगी। आगे चलते हैं हम। सर सैलरी निकालेंगे कैसे हम? बेसिकली सैलरी निकालने का फॉर्मेट भी मैं बता देता हूं। सर सैलरी देखो इस तरीके से निकाला जाएगा। और इसी के अंदर सबसे बड़ी टेंशन है टैक्स कैलकुलेशन करना, ओल्ड रिजिम और न्यू रिजिम। मैं तो दो पहले सिंपल बताऊंगा, फिर धीरे धीरे आगे लेके चलूंगा। अब जैसे मिस्टर राम के लिए है तो computation of salary for mister Ram, एक तो ये लिखना है। कंप्यूटेशन मतलब सैलरी की कैलकुलेशन कर रहे हो किसके लिए सर? राम के लिए। नीचे लिखोगे ए वाई, ए वाई होता है असेसमेंट ईयर। जैसे मान लेते हैं 2022 और 23 चल रहा है आपके एग्जाम के लिए, और यहां पर्टिकुलर, ये तो है सर फॉर्मेट, ठीक है ना, ये है हमारा फॉर्मेट। अब सर इसके अंदर क्या रहेगा? सबसे पहले आएगा बेसिक सैलरी, हम यहां लिख लेंगे। बेसिक सैलरी के बाद आएगा अलाउंसेस, अलाउंसेस, जो भी अलाउंसेस है यहाँ आ जाएगा, हम अलाउंसेस को डिटेल में पढ़ेंगे। अलाउंसेस के बाद ना एक आता है परक्विजिट्स। मालिक आपको दो तरीके से सुविधाएं दे सकता है। सर दो तरीके से क्या? अगर मान लेते हैं आप जॉब कर रहे हो और आप एम्प्लॉई हो और आप एम्प्लॉई ने समस्या लेके गए किसके पास, मालिक के पास यानी एम्प्लॉयर के पास, तो किसकी जिम्मेदारी बनती है इसको सॉर्ट आउट करना, एम्प्लॉयर की। आपने बोला सर घर नहीं है, तो मालिक क्या कर सकता है, या तो आपको रेंट का पैसा दे देगा, जाओ जहां मर्जी रहो, या आपको एक घर ही बनवा के दे देगा। दोनों प्रॉब्लम पॉसिबिलिटी हो सकता है। तो जो आपको रेंट का पैसा हाथ में मिल रहा है ना, उसको बोलते हैं अलाउंसेस, और जो आपको पैसा ना देके वो फैसिलिटी मालिक खुद दे देता है उसको बोलते हैं परक्विजिट्स। पर्क बोलते हैं, वैसे तो आपने कई बार अगर सुना हो पर्क बोला जाता है तो उसे परक्विजिट्स कहा जाएगा। तो यहां पे एक तो अलाउंसेस सारा ले लेंगे और सर एक परक्विजिट्स भी ले लेंगे, एक परक्विजिट्स भी ले लेंगे। तो समझना ये हमारा इसमें अलग अलग क्लासेस लगने वाला है, हमारा अलग अलग टाइम लगेगा। तो परक्विजिट्स और अलाउंसेस में डिफरेंस क्या होता है सर? परक्विजिट्स वो होता है जो मालिक, जैसे कि मान लो आपने बोला सर लंच के लिए, मैंने बोला ये लो भैया पाँच सौ रुपये सैलरी बढ़ा दिया है, अपना लंच खा लेना, जहां मर्जी खाओ, नीचे खाओ, बाहर खाओ, घर पे बनाओ, मुझे मतलब नहीं है। तो ये क्या है सर? ये अलाउंसेस है। मैंने बोला लंच की दिक्कत है, अभी कैंटीन बनवाते हैं, और कैंटीन बनवाया ऑफिस के अंदर और वहीं पे खाना है आपको डेली, तो ये क्या है? परक्विजिट्स है। आपने बोला सर आने जाने में दिक्कत हो रही है, मैंने बोला ये लो दो हजार रुपये कन्वेंस अलाउंसेस, बस से आओ ऑटो से आओ आपकी मर्जी, ये क्या है? अलाउंसेस है। मैंने बोला अच्छा आपको आने जाने में दिक्कत आ रहा है, मेरा ड्राइवर आपको कल से छोड़ के जाएगा और लेके आएगा, ये क्या है? परक्विजिट्स। तो फर्क समझना परक्विजिट्स में अलाउंसेस में, दो तरीके से बातें फैसिलिटी मिल सकता है। तो जो चीजें आपको मालिक प्रोवाइड कर दे उसको रखा गया है परक्विजिट्स में, यानी सिंपल सी बात है सर, जो कैश में मिल जाएगा ना आपको सैलरी के साथ वो अलाउंसेस, और जो नॉन कैश होता है ये हमेशा परक्विजिट्स। यही दो तीन चीजें हैं। अलाउंसेस में क्या क्या आ सकता है सर? हाउस रेंट अलाउंसेस आ सकता है, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंसेस आ सकता है आपका, इसके बाद ट्रांसपोर्टेशन अलाउंसेस, ट्रैवलिंग अलाउंसेस, यानी जिस चीज के पैसे दें, न्यूज़पेपर पढ़ने का अलाउंसेस, ड्रेस का अलाउंसेस, यूनिफॉर्म अलाउंसेस आ सकता है सारा। परक्विजिट्स में क्या आ सकता है? आपको रहने के लिए घर दिया जा सकता है, कार दिया जा सकता है, लैपटॉप दिया जा सकता है, कंप्यूटर दिया जा सकता है, आपको एजुकेशन के लिए डॉक्टर प्रोवाइड किया जा सकता है, हॉस्पिटल प्रोवाइड किया जा सकता है, ये सारी चीजें। जब इन सभी को हम सही मायने में सीधा नहीं लिखना, उसमें से माइनस प्लस करके लिखना है, तो इसको नाम देते हैं ग्रॉस टोटल सैलरी, इसको बोलते हैं sir gross total salary. Sir ये ग्रॉस टोटल का मतलब अभी भी सरकार ये चाहती है कि आपके ऊपर टैक्स का बर्डन कम हो और आपको कोई बेनिफिट दिया जाए। अब ग्रॉस टोटल सैलरी में से कुछ चीजें माइनस करना होता है। एक करते हैं हम standard, standard deduction, standard deduction. Sir standard deduction ये हमारा गिवन है सेक्शन 16 सबसेक्शन 1A, ऐसे गिवन है। 1A के अंदर डिडक्शन बोलता है कि आपकी सैलरी कुछ भी हो, अगर पचास हजार से ऊपर है तो हम फ्लैट डिडक्शन दे रहे हैं पचास हजार रुपए का, माइनस कर लो लास्ट में। सर क्यों दिया पचास हजार? पहले ना कुछ जगह पे जैसे मेडिकल अलाउंसेस था वहां पंद्रह हजार रुपए का मिलता था और ट्रांसपोर्टेशन अलाउंसेस में सोलह सौ का मिलता था। तो गवर्नमेंट ने बोला भैया मेडिकल के अंदर लोग बाग क्या कर रहे हैं, फेक बिल बना के ले आते हैं। आप जाओगे केमिस्ट में, बहुत लोग बनवाते भी हैं, आपको भी पता होगा कोई बनवाता हो, क्या करेंगे बीमार पड़े नहीं, नकली का डॉक्टर से क्या करा, स्कूल में तो कितने बनवाए हैं आप लोगों ने, तो फेक ही तो बनवाए। और उससे क्या करते थे, वो मालिक से पैसे वसूलते थे, उसका डिडक्शन ले लेते थे। गवर्नमेंट ने बोला भैया हम कितना भी ताकत, कितना भी सिक्योरिटी, कितना भी कुछ कर ले, इसको तो नहीं पकड़ सकते, किस गली मोहल्ले से ये बिल बनवा के ला रहा है हम तो नहीं पकड़ सकते। तो सर यहाँ पे चोरी तो हो रही है टैक्स का। दूसरा ट्रांसपोर्टेशन का, आप पैदल जा रहे हो, आप बोलो नहीं हम तो मेट्रो से आए हैं, बोलेगा टिकट, टिकट मिलती नहीं है, वो तो टोकन में ही रह गया वो तो। आप जा रहे हो पैदल, तो यहाँ पे भी थोड़ी सी चोरी हो सकती है। गवर्नमेंट ने बोला अब इनके ऊपर हम डिडक्शन नहीं देंगे आपको, हाँ हम आपको सीधा पचास हजार माइनस कर देते हैं, सरदर्दी खत्म कर दी उन्होंने। पहले लोग बाग सत्तर अस्सी हजार तक भी ले सकते होंगे, लेकिन सीधा गवर्नमेंट ने बोला पचास हजार रुपये। अभी न्यू इंट्रोड्यूस हुआ है। अब एक चीज ध्यान रखना, मैंने बताया था पहले ना ये सिक्सटीन वन हुआ करता था, फिर ये सिक्सटीन वन सरकार ने कुछ दिनों के लिए काट दिया, फिर बोला कि भैया एक नया सेक्शन लेके आना है, तो सरकार ने बोला सिक्सटीन वन तो हट गया, तो ऐसा नहीं है, अब नाम दे दिया सिक्सटीन वन ए। जब कभी भी कोई नया आता है ना ए बी सी डी, तो इसका मतलब हमेशा समझना ये नया सेक्शन है, अभी इंट्रोड्यूस हुआ है, अभी बीच में आया है, शुरू में था ही नहीं जब इसको बनाया गया। तो सर इसके बाद एक और दिया जाता है आपको यहाँ पे डिडक्शन, किस चीज का, एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट का डिडक्शन दिया जाता है। सर एंटरटेनमेंट से हमें सीधा सीधा पिक्चर नजर आता है, मूवी नजर आता है कि एंटरटेनमेंट का मतलब होगा कुछ, लेकिन यहाँ एंटरटेनमेंट का मतलब क्या है, मैनेजर जो होता है ना टॉप लेवल का, तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है पूरा पूरा कस्टमर को ध्यान रखना।
अब जैसे मान लो आप किसी, मैं तो कई बार जैसे मैंने देखा है, आप किसी शोरूम में जाओ, स्पेशली आज के टाइम पे, पिछले मैं अगर मैं दस साल की बात करूँ तो पैसा कमाया है किसी ने तो ज्वेलरी वालों ने कमाया, बहुत पैसा कमाया। जो आठ हजार रुपये तोला सोना मिला करता था, आज बावन तिरपन हजार रुपये तोला हो गया है। तो भाई जब ज्वेलरी किसी शॉप पे जाना है, जैसे तनिष्क हो गया, कहीं भी जाओ, आपको जाते ही सबसे पहले एक पानी की बोतल देंगे, फिर उसके साथ आपको टी कॉफी भी देंगे, आप लो चाहे मत लो वो देंगे। तो ये क्या है, आपकी खातिरदारी, हॉस्पिटैलिटी है आपका। तो ये करने से क्या होता है, कस्टमर के ऊपर वो जबरदस्ती का ऑब्लिगेशन डाल रहे हैं। अगर आपने वहाँ चाय पी लिया तो सोचोगे यार अब लेके ही जाते हैं, और खाना खा लिया तो शायद पूरा क्रेडिट कार्ड भी स्वैप करके निकल लो वहाँ से आप, कोई फर्क नहीं पड़ता, अब लेके जाते हैं। तो वो एक मार्केटिंग स्ट्रेटेजी है। तो हम क्या करते हैं नॉर्मली, मालिक जो मेन सीईओ होता है वो क्या करता है, अपने मैनेजर को बोलता है ले भाई पाँच हजार रुपए, और पाँच हजार रुपए तू खर्चे के ऊपर चलाइए। जैसे कोई कस्टमर प्रीमियम कस्टमर आ गया, फटाफट उसको नाश्ता भी करवा दे, बातचीत में टाइम लगे खाना भी खिला दे। अब ऐसा तो नहीं है कि प्रीमियम कस्टमर आया और मैनेजर फोन करके पूछे कि मैं खाना खिला दूं, और भाई सीईओ कंपनी का मालिक बोले हाँ भाई खाना खिला दे उसको, बोले पैसे तो है नहीं, पैसे तो दे दो। तो एक तरीके से जिसे बोलते हैं ना हम पेटी कैश एडवांस में, वैसे ही दे दिया जाता है। तो सर इसके सैलरी में जोड़ देते हैं, क्योंकि यहाँ भी चोरी होने के चांसेस हैं। अगर मान लो सपोज करो आपको बोला गया कस्टमर का ख्याल रखना है, और अगर कस्टमर का आप ख्याल रख रहे हो तो आपके सैलरी का हिस्सा नहीं है, ऐसे बोल दे। आप क्या करोगे टैक्स बचाने के लिए, आपका बैलेंस शीट और यहाँ कस्टमर सर्विस, आपका जीपी यहाँ पे देखोगे तो पांच लाख है, कस्टमर सर्विस आप तीन लाख दिखाओगे, क्योंकि उसको ट्रेस ही नहीं किया जा सकता। आपने कितने पानी की बोतल पिला दी कुछ भी नहीं कह सकते। तो ये कस्टमर सर्विस के लिए जिसे मैंने नाम दिया एंटरटेनमेंट अलाउंस, ये अलाउंसेस हम पकड़ा रहे हैं मैनेजर को। तो गवर्नमेंट ने कहा भैया तू कस्टमर सर्विस यहां डाल दे, कंपनी तेरे से तो टैक्स नहीं लेंगे, हम मैनेजर को पकड़ लेंगे, मैनेजर की सैलरी में जोड़ के वसूल लेंगे टैक्स हम। अब मैनेजर बोलता है मुझे क्यों मार रहे हो भाई एंटरटेनमेंट अलाउंस में, तो बोला चिंता मत करो, मुझे भी पता है कितना चाय पानी में खर्चा होगा, पांच हजार का होगा, अगर तुम्हें पांच हजार से ऊपर मिल रहा है तो समझ जाएंगे कुछ गड़बड़ है, आपके सैलरी का पार्ट है, आपका इनकम है, और पांच हजार रुपए तक हम यहाँ पे आपको माइनस करने की अनुमति दे दी गई, और वो भी गवर्नमेंट में, प्राइवेट में नहीं, सिर्फ गवर्नमेंट में। तो एक तो ये डिडक्शन है गवर्नमेंट में, सारी बातों को हम अलग से देखेंगे, ऐसा नहीं है गवर्नमेंट। इसके बाद सर एक और है प्रोफेशनल टैक्स।
सर प्रोफेशनल टैक्स पता है क्या होता है? स्टेट गवर्नमेंट चार्ज करता है, सारा income tax पूरा का पूरा सेंट्रल गवर्नमेंट चार्ज करता है। एक अकेला ऐसा ये टैक्स है जो कि स्टेट गवर्नमेंट चार्ज करता है। फैक्ट्री वगैरह देखना कभी तो फैक्ट्री वगैरह के बाहर देखोगे पार्क वगैरह बना दिया जाता है, तो लोग बाग लंच करके फैक्ट्री से बाहर निकलते तो वहां पे बैठते हैं। और फैक्ट्री एरिया में बहुत सारे कंस्ट्रक्शन वगैरह, लाइटें, रोड वगैरह, ये सारी चीज़ें सुविधाएं बना दी जाती है। तो स्टेट गवर्नमेंट कहते हैं भैया हम आपकी फैक्ट्री में इतनी डेवलपमेंट कर रहे हैं, उसके लिए मुझे टैक्स चाहिए। आपसे तो टैक्स लेंगे और जो आपके पास वर्कर काम कर रहा है उससे भी टैक्स लेंगे, वो भी इंजॉय करते हैं वहाँ पे। तो उस सिचुएशन में हम एम्प्लॉय से टैक्स लेते हैं, प्रोफेशनल टैक्स। तो प्रोफेशनल टैक्स जब लिया जाता है ना, तो हम टोटल इनकम में उसको डिडक्शन दे देते हैं। अगर उस एम्प्लॉय ने पेड किया है टैक्स, तो एक बार तो यहाँ टैक्स पेड कर दिया, फिर से एक बार यहाँ, तो डबल टैक्स पेड हो जाएगा, तो यहाँ माइनस करने देते हैं। ये वाला हमारा आ जाता है सेक्शन 16 सब सेक्शन रोमन में है 3, और ये है सब सेक्शन 2 रोमन में। ये मैक्सिमम लिमिट 2500 रुपए तक है और 2500 कम है तो कम ही रहेगा। इसके बाद ये सब करने के बाद आ जाता है हमारा क्या, टैक्सेबल सैलरी। ये सब करने के बाद सर हमारे पास क्या आ जाता है, टैक्सेबल सैलरी। अब इसके ऊपर हमें टैक्स पेमेंट करना पड़ता है, लेकिन फिर इसमें से भी डिडक्शन मिलता है। आपको याद हो मैंने पांचों हेड बताया था, जहां पे मैंने जीटीआई लिखा था, ग्रॉस टोटल सैलरी, उसमें पांचों हेड आ गए थे और उसके बाद मैंने माइनस किया था 80C से लेके 80U। तो यहां मैंने एक वर्ड लिखा था सैलरी, सर वो ये वाला सैलरी जाता है। कौन सा सैलरी जाएगा, जो सारा ये माइनस प्लस करके। आपने रेजिडेंशियल स्टेटस के जो बच्चे लाइव क्लास में नोट्स देखेंगे वहां पे आपने नोटिस किया होगा कि सैलरी में से सर पचास हजार रुपए दो तीन जगह माइनस किए हुए हैं। क्यों किए हुए हैं सर ये पचास हजार माइनस? स्टैंडर्ड डिडक्शन गवर्नमेंट ने जो दे रखा है इसलिए वहां पे माइनस है। तो जो बच्चे कर रहे होंगे तो कंफ्यूज ना हो, डिटेल में हम यहाँ पढ़ेंगे, वहां पे इसलिए माइनस करा हुआ है। तो हमारा ये है किसी भी सैलरी निकालने का एक तरीका, एक मेथड फॉलो जो हम करेंगे। हमसे क्वेश्चन क्या पूछेगा एग्जामिनर, टैक्सेबल सैलरी भी पूछ सकता है हमसे और टैक्स लाइबिलिटी भी पूछ सकता है, दोनों चीजें पूछा जा सकता है आपका इस चैप्टर में से। अब सर यहाँ पे दो टैक्स रेट आ जाते हैं, एक ओल्ड रिजिम और एक न्यू रिजिम। तो अभी फिलहाल तो हम टैक्स स्लैब रेट की हम बात नहीं करेंगे, जिनके कॉलेज वगैरह में स्टार्ट हो जाएगा उनको बताया भी गया होगा कि सर ओल्ड रिजिम से ये होगा, चिल्ड्रन एजुकेशन यहाँ मिलेगा यहाँ नहीं मिलेगा, तो मैं नहीं, पहले मैं बेसिक बेसिक चीज़ें दो से तीन दिन लगेंगे समझा दूं, उसके बाद फिर मैं कंपैरिजन करके दोनों कॉलम बना के एक साथ कर दूंगा, ओल्ड के साथ भी और नए के साथ, कोई परेशानी नहीं आएगी उसके अंदर, ठीक है।
यहाँ तक हर किसी को बात स्टैंडर्ड डिडक्शन दोबारा। स्टैंडर्ड डिडक्शन एक नॉर्मल फिक्स अमाउंट दे दिया गया है कि आपको पचास हज़ार माइनस करना ही है। आपकी इनकम अगर पैंतालीस है ना, अगर ये पैंतालीस बन रहा है तो पैंतालीस करोगे, साठ बन रहा है तब भी पचास हज़ार माइनस करके आप कंटिन्यू चलिए, ठीक है ना। तो ये फिक्स अमाउंट है। सर ये वाला फिक्स अमाउंट नहीं है पाँच हज़ार, इसमें रूल देखेंगे, ये भी फिक्स अमाउंट नहीं है, इस पे भी रूल देख लेंगे हम। अब किसी का यहाँ पे डाउट है तो बताइए। फिर पहले, सबसे पहले हम समझेंगे, देखो चैप्टर कैसे खत्म होगा। सबसे पहले समझेंगे ये, इसके बाद समझेंगे ये, इसके बाद समझेंगे ये, चैप्टर खत्म। लेकिन पहले बेसिक सैलरी में क्या समझाओगे सर? बेसिक सैलरी देखो दो तरीके से होता है। एक होता है ग्रेड सैलरी, मैं भी बताऊँगा आपको ग्रेड सैलरी। ग्रेड सैलरी क्या होता है? नॉर्मल जगह पे जाते हैं तो एक साल होता है तो हम मालिक के पास बोलते हैं सर सैलरी बढ़ा दो, एक साल हो गया है। लेकिन बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में पहले ही डिसाइड होता है कि आपके एक साल बाद दो हज़ार बढ़ेगी, फिर इसके बाद तीन हज़ार बढ़ने वाला है, इसके बाद चार हज़ार बढ़ने वाला है, फिर पाँच हज़ार बढ़ने वाला है, पहले से। तो उसे बोलते हैं ग्रेड सैलरी। तो मैं भी दिखाऊँगा कि कैसे ग्रेड सैलरी कैलकुलेट करते हैं। अभी तक किसी को डाउट है? अगर डाउट नहीं तो एक बार फटाफट से ये वाला फॉर्मेट बस नोट करिए, फिर देखते हैं हम। अगर मैं बीस हज़ार रुपये कमाता हूँ तो क्या होगा फिर? तो बीस हज़ार बस स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा आपको। सबके कमेंट देख लेते हैं जो बच्चे लाइव में हैं। खूब सारा कमेंट तो आ गया है यहाँ पे। नोट्स आपको मिल जाएँगे सिक्सटी, एट्टी, पैंतीस।
हेलो।
पर्णिका का डाउट है, बताइए पर्णिका क्या डाउट है आपका?
सर मेरे को डाउट नहीं, मेरे को ये पूछना था, ये जो आपने ब्रैकेट में लिखा है स्टैंडर्ड डिडक्शन में एंटरटेनमेंट अलाउंस और प्रोफेशन टैक्स में ब्रैकेट में क्या क्या लिखा है एक बार बता दो सारे सेक्शन।
हम्म ये सेक्शन जो ब्रैकेट में लिखा है मैं बता देता हूँ, मैं एरो करके बता देता हूँ। ये सेक्शन है हमारा सिक्सटीन सब सेक्शन वन और ए। दूसरे वाले का जो सेक्शन है वो है सिक्सटीन सब सेक्शन टू, और तीसरे वाले का सेक्शन है सिक्सटीन सब सेक्शन रोमन में है थ्री। ये
ओके सर।
ओके। क्या कंप्यूटर? अच्छा, ये बच्चे कह रहे हैं यहाँ पे कुछ और लिख दिया, कंप्यूटेशन लिख दिया।
वॉइस में भी बात हम कर सकते हैं डाउट, लेकिन मेरी कोशिश रहती है कि जो वॉइस वाला ना लास्ट में मैं आप लोगों को आधे घंटे देता हूँ कि हाफ एन आवर है, आप जिसका डाउट है वो पूछ लीजिए, क्योंकि बीच बीच में फिर सारे बच्चे बोलते हैं, काफ़ी सारे स्टूडेंट होते हैं ना, तो किसी का डाउट हो नहीं पाता, क्लास रुक जाती है। तो जैसे मैं क्लास ख़त्म करता हूँ ना, सबके चैट मेरे पास पड़े रहते हैं और मैं फिर उनको वॉइस में डाउट के लिए दे देता हूँ ऑप्शन। जैसे अभी पूछ रहे हैं कुछ बच्चे, कौन है? सुमित। यस सुमित बताइए, बताइए सुमित।
Hello sir.